आपको आपको एसे इंट्रेस्टिंग टिप्स मिलते रहेते दोस्तों वह भी रोज इसलिए अभी तक आपने मेरे चानल को सब्सक्राइब ने के तो सब्सक्राइब जल्दी से चल्दी कर लिए और बेल आइकिन की साथ तागी सारी वीडियो की नोटिफिकेशन्स मेरी आपक कर लेते हैं तो आपको इसकी बहुत ही बहुत ही बह्तरी रिजल्ट्स देखने को मिलेंगी इसको जड़ी आप इसतमाल करते है रोज तो आपकी स्किन जो है दिन प्रति दिन glowing नज़र आएगी और साथ ही आपकी skin tone 2-3 shade lighter आपको नज़र आएगी तो चलिए दोस्तों फटाफट से देख लेते हैं कि इस magical remedy को बनाने के लिए kin ingredients की हमें ज़रुत लगने वाली है तो सबसे पहला ingredient जो मैंने आपे लिया है वो है दही तो हमेंसे बहुत ज़ादा quantity में नहीं बनाने वाले हैं एक ही बार इस्थमाल हो जाए उतना ही हमेंसे बनाने वाले हैं इसलिए मैं यहाँ पे एक चमच दही ले रही हूँ दही क्या करता है दोस्तों दही जो है जूर्यों को खत्म करने का काम करता है साथ ही जो दूब से हमारी स्किन डामेज हो गई होती है उसे भी रिपेर करने का ये काम करता है दही हमारे स्किन टोन को भी लाइट करता है साथ ही हमारे स्किन को सौफ्ट और मुलायम बनाने में हमारी मदद करता है दही में anti-inflammatory और anti-bacterial गुण होते हैं जो कि आपके चहरे पर होने वाले कील मुहासों की समस्या को दूर करते हैं दोस्तो जैसे जैसे उम्र बढ़ने लगती है वैसे वैसे चहरे पर fine lines, wrinkles आना स्वभाविक सी बात है लेकिन कई बारी क्या होता है कि उम्र से पहले ही चहरे पर fine lines, wrinkles आना शुरू हो जाते हैं तो इस समस्या से निपटने में दही आपकी मदद करता है कई बार तवचा पर मौझू दाग धबो की वज़े से चहरे पर हमारी रंगत फीकी पढ़ने लगती है ऐसे में pigmentation भी होने लगते हैं तो दही में मौझू जो lactic acid होता है वो दाग धबो को दूर करता है स्किन की सबसे उपरी परत को हटा कर स्किन की जो नई कोशिकाएं होती है उन्हें विक्सित करने में मदद करता है इससे जो pigmentation की परिशानी है वो बहुत जल्दी खत्म हो जाती है साथी रंगत भी यानि की skin tone आपकी एक समान होती है अब जो दूसरा ingredient हम इसमें विलाएंगे वो है शहद शहद में antioxidants भरपूर मातरा में होते हैं जो आपके aging science को कम करता है शहद में कई इसे पोशक तत्वब भी पाये जाते हैं जो की दाग धब्बे, खील मुहासे और जुर्यों से मुकाबला करने में आपकी मदद करते हैं आपके चेहरे की चमक को बढ़ाने का काम करता है शहद साथी साथ ये skin pores में जमी dirt को बाहर निकालने का काम करता है दोस्तों इस pack को बनाना बहुत ही आसान है, बहुत ही कम ingredients हैं कि केवल दो ही ingredients में हमने इस pack को तयार कर लिया है खूब अच्ची तरीके से दोनों ही चीज़ों को mix कर ले और दोनों ही चीज़ें हमारी घर में आसानी से available भी होती है जो mixture हम बना रहे हैं दोस्तों इसे daily morning में आपको इससे अपना face clean करना है आप इसे केवल अपने हातों में लेकर अपने face पे रब करें जैसे हम कोई face wash लगाते हैं या फिर हम कोई soap लगाते हैं उस तरीके से आपको रब करना है यह जो natural mixture हमने बनाया है इस mixture को आप अपने face wash की जगा पे और अपने soap की जगा पर इस्तमाल कर सकते हैं अच्छे से 2-3 मिनिट तक इस mixture को अपने face पे आप रब करें ऐसा आप रोज करें आप देखेंगे आपकी skin tone जो है वो दीरे दीरे करके lighter होती जाएगी साथी आपकी skin मुलायम एकदम baby soft हो जाएगी और skin से सारी dirt mail जो है वो बिलकुल चूमंतर हो जाएगे इस तरीके से आपको rose करना है दोस्तों ऐसा नहीं कि आपने एक दो बार किया और ये कोई जादू नहीं है कि एक दो बार में ही असर कर जाए लेकिन आप इसे rose करेंगे तो definitely आपको बहुत ही बढ़िया इसके results देखने को मिलेंगे और ये जो home remedies होती है ना इसके कोई side effects नह हो चुकी है और जो मिक्षर हमने बनाया है उसे rose fresh mixture बना करके यूज करें इसे बनाना बिल्कुल भी difficult नहीं है बहुत ही आसान है केवल दो ingredients में ही इस मिक्षर को हमने बना लिया एक मिनिट भी नहीं लगेगा आपको इस मिक्षर को बनाने के लिए इसके रोजाना इस्तमाल करें आपको या रमेडी इतनी पसंद आगी कि आप इसे रोजाना इस्तमाल करना ही चाहेंगे दोस्तों इस रेमेडी को आप जरूर ट्राइन करें मुझे कामेंट में लिख के जरूर बताएगा एक मेरी रमेडी कैसी लगी आगर आपको मेरी वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी होगी इंफर्मेटिव लगी होगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मिलकुल ना बूले वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें अपने दोस्तों मेरे शेदारों में ताकि आपकी जरी उनकी भी मदत हो जाए दिस्क्रिप्शिन बॉक्स में दे देती हूँ ताकि आपको साधा दूनना न पड़े और ऐसे मॉडर्म मॉपलांस का रिव्यू करती हूँ मैं जो आपकी लाइफ को एकदम आसान बना देता है thank you so much for watching this video friends मिलते अगले वीडियो में तब तक के लिए bye take care